तो इस वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर वन देखने वाले हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले ही बोल दूं मैं, अगर आपको वीडियो अच्छी लगेगी, अगर आपको मेरा पढ़ाने का तरीका अच्छा लगेगा, आपको अगर अच्छा एक्सप्लेनेशन लगेगा, तो इस वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। अब देखो स्टार्ट करते हैं हमारे क्वेश्चन के साथ। क्वेश्चन हमें दिया है, in situation with high risk credit might create further problems for the borrower, explain. अब देखो सिंपल सा ये क्वेश्चन है, लेकिन बहुत लोग इसको गलत ही मतलब निकाल लेते हैं। सिंपल सा क्वेश्चन क्या दिया है कि ऐसी सिचुएशन जहाँ पे high risks हो। अब high risks वाली सिचुएशन क्या होती है, जनरली एक ही जगह पे आती है, वो है हमारा रूरल एरिया। मतलब जो गांव का साइड रहते हैं वहाँ ज़्यादातर high risks की सिचुएशन आती है। अब ऐसा क्यों? देखो जो विलेजर्स रहते हैं वो ज़्यादातर फार्मिंग ही करते हैं। अब सब ऐसा तो नहीं कि सारे विलेजर्स अमीर रहेंगे पहले से ही, ऐसा कुछ नहीं होता। तो क्या करते हैं उन लोग loan ले लेते हैं। अब loan ऐसा भी नहीं कि बैंक रहती है ज़्यादातर गाँव में, गाँव में बैंक बहुत कम रहती है या तो रहती नहीं है, तो लोगों को loan मनी lender से लेना पड़ता है। अब देखो क्वेश्चन हमें सिंपल सा क्या दिया है। अब ऐसी सिचुएशन, ऐसी सिचुएशन देखो जहां आपको उधार लेना पड़े। अब समझो आपने उधार ले लिया एक जगह से, अब ऐसा हो जाए कि आप उस उधार को रीपे ही ना कर पाओ, मतलब आप लॉस में चले जाओ। आपने समझो एक बिजनेस खोला, वो बिजनेस चला नहीं तो आप लॉस में चले गए। अब आप जो, आपने जो उधार लिया है उसको तो चुकाना पड़ेगा ना, तो वो उधार चुकाने के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको कुछ ना कुछ तो बेचना पड़ेगा अपना, अगर आपके पास कुछ होगा तो तभी आप उसका उधार चुका पाओगे, क्योंकि ऐसे तो वो उधार वाला छोड़ने नहीं वाला है आपको। आपने उसका पैसा लिया है तो वो आपसे पैसा लेगा, वो भी ज़्यादा interest में लेगा, क्योंकि आपने मनी lender से लिया है। तो ऐसी सिचुएशन में आपको क्या करना चाहिए। अब फार्मर की क्या सिचुएशन रहती है इसमें हम लोग ये बताएंगे, क्योंकि high risks वाली सिचुएशन एक ही जगह पे रहती है, वो गांव साइड एरिया या फिर रूरल एरिया में। अब हमारा आंसर स्टार्ट करते हैं। आशा करता हूँ आपको क्वेश्चन अभी तक समझ गया हो। अब देखो आपको इतना भी समझ गया तो एक बार वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना। अब देखो पॉइंट में कभी भी आप सोशल साइंस का आंसर लिखो तो आपको पॉइंट में लिखना है। पॉइंट में लिखने से ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है और ज़्यादा बड़ा आंसर हो जाता है, क्योंकि बीच में स्पेस छूटती है। अब पॉइंट के साथ स्टार्ट करते हैं। तो आंसर में हम लोग का पहला पॉइंट आएगा, high risk situation generally occur in rural area because there the main demand for the credit is for crop production. अब मेनली high risks की सिचुएशन एक ही जगह पे होती है, वो है गांव साइड एरिया, और वहाँ पे क्या चाहिए रहता है, बहुत लोग को loan चाहिए रहता है। अब loan ऐसे बैंक तो देता नहीं है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, मनी lender से लेना पड़ेगा। और क्या रहता है, क्रॉप प्रोडक्शन के लिए उनको loan लेना पड़ता है। और ये रिस्क का क्यों सिचुएशन ऐसा है, क्रॉप प्रोडक्शन का लिए loan लिया तो इसमें रिस्क क्या है वो भी आगे देखेंगे हम लोग। अब देखो सेकंड पॉइंट हमें क्या दिया है, farmer generally take crop loans at the beginning of the season and repay the loan after harvest. अब फार्मर क्या करते हैं, कोई भी फार्मर क्या करेगा, अगर loan लेगा वो तो पहले अपनी खेती करेगा, खेती करने के बाद जो धान उग के आएगा उसको बेचेगा, उसके बाद ही तो वो पैसा रीपे करेगा। तो यही हमको इधर बताया गया है कि अगर फार्मर loan लेता है तो तीन से चार महीने के बाद उसको क्या करना पड़ता है, क्या करना पड़ता है, उसको रीपे करना पड़ता है जब उसका क्रॉप अच्छे से ग्रो हो जाए, क्योंकि बिना ग्रो हुए तो पैसा वैसे भी नहीं दे सकता। अब तीसरा पॉइंट देखते हैं। तीसरे पॉइंट में हमें क्या दिया है, repayment of the loan is crucially depend on the Income of farmer. अब देखो सिंपल से ये जो लाइन है बहुत मेन लाइन है, क्योंकि देखो एक फार्मर है समझो, अभी उसने क्रॉप ग्रो किया, अभी उसकी क्रॉप अच्छी से अच्छा उग गया तो क्या करेगा, उसको बेच के जितना भी loan है वो पे कर देगा और वो बच जाएगा। लेकिन समझो आपने क्रॉप ग्रो किया और क्या हुआ, बारिश न ना आने के चलते, बारिश कम हुई या ना आने के चलते आपकी पूरी क्रॉप बर्बाद हो गई, तो आप क्या हो गए, फंस गए कि आपके पास जो पहले था वो भी नहीं रहा और आपके पास उल्टा इतना ज़्यादा कर्ज आ गया है, इतना ज़्यादा कर्ज आ गया। अब आप उस कर्ज को चुकाओगे कैसे? अगर पहले आपके पास क्या था, कर्ज तो नहीं था ना, कम से कम कुछ था। अब अगर आपने क्रॉप नहीं ग्रो किया रहता तो आपके पास कर्ज नहीं रहता, लेकिन एक फार्मर है तो वो हर साल क्रॉप ग्रो करेगा इस आशा में कि क्या हो, उसका क्रॉप ग्रो हो, उसको पैसा मिले। अब उसको क्या पता रहेगा कि पहले ही बारिश नहीं होने वाली है तब ग्रो ना करे। तो ये high risk situation रहती है। इतना आपको समझ आ गया होगा अभी तक। अब देखते हैं हमारा fourth point, if a crop fail due to the shortage of rain और for any other reason, a small farmer has to sell a part of the land to repay the loan. अब समझो क्रॉप फेल हो गया, जैसे कि मैंने अभी आपको एक्सप्लेन किया, तो क्या करना पड़ेगा, या और भी कुछ रीजन हो सकते हैं क्रॉप, क्रॉप फेल होने के। तो क्या हो जाएगा, अब जो छोटा फार्मर रहेगा जिसके पास कुछ नहीं रहेगा, उसको अपना ज़मीन का थोड़ा सा हिस्सा बेचना पड़ेगा loan पे करने के लिए, क्योंकि कोई भी मनी lender रहता है ऐसे आपको छोड़ने वाला बिल्कुल नहीं है। अब लास्ट पॉइंट इसका देख लेते हैं, failure of crop create further problems for the borrower. अब क्रॉप फेलिंग, फेलिंग के चलते क्या होता है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है borrower को, क्योंकि उसको loan repay करना रहता है, उसके पास खुद पैसा नहीं रहता। Credit does not improve his earning but leave him worse off than before. अब क्या किया था फार्मर ने, loan लिया था ये सोच के थी कि वो फार्मिंग करेगा उसके बाद वो पैसे ज़्यादा कमा लेगा, लेकिन क्या हुआ, उसका उल्टा ये हो गया कि वो उल्टा debt trap में फंस गया, मतलब कि वो loan से कर्ज से दब गया। कैसे दब गया, क्योंकि उसकी क्रॉप फेल हो गई तो पे नहीं कर पाएगा। तो क्या हुआ, उसने loan लिया तो उसको क्या हो गया, उसकी उल्टी बुराई हो गई। तो ये हमको समझना है कि क्या हुआ, उसने loan लिया, वो अच्छा समझ के loan लिया और उसका ही बुरा हो गया। तो ये होती है हमारी high risk वाली situation. Credit in high risk situation pushes the borrower into a debt trap, a situation from which recovery is very painful. अब ऐसी जगह पे जहाँ ज़्यादा रिस्क हो वहाँ हमको क्या करना चाहिए, कम से कम ही घुसना चाहिए, नहीं तो ये आपको debt trap में डाल देगा। मतलब आपको 10 से 12 साल लग जाएंगे इसको पे करने में, या आपका कुछ हिस्सा चले जाएगा ज़मीन का या कुछ भी, मतलब आपके पास जो है वो चले जाएगा अगर ज़्यादा रिस्क वाली सिचुएशन रहेगी। कभी-कभी आपकी किस्मत चमक गई तो आपका मस्त, अ, कमा के लाल हो जाओगे, लेकिन ये कभी-कभी होता है ज़्यादातर। A situation from which recovery is very painful. अभी क्या आपने अपना land का हिस्सा बेच दिया तो आप क्या रहेगा, वो सिचुएशन वेरी पेनफुल रहेगा, बहुत बुरी सिचुएशन रहेगी कि आपने अपने ज़मीन बेच दिया, किसके लिए, कुछ कोई चीज़ के लिए नहीं, आपको तो कुछ मिला भी नहीं उसमें, आपका क्रॉप भी फेल हो गया, आपने क्रॉप फेल मतलब ग्रो करने के लिए इतने मेहनत की थी वो भी फेल हो गई। तो यही था हमारा 5 पॉइंट का आंसर। इस देखो ये जो क्वेश्चन है इसमें आंसर तो बहुत टाइप से बन सकते हैं, लेकिन ये जो आंसर है ये आंसर आपके लिए बेस्ट है। अगर आप ये लिख दे तो आपको पूरा मार्क्स मिल जाएगा, ये गारंटी है मेरी। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि ये जो कंटेंट है ये आपको ऐसा कंटेंट इतने अच्छे पॉइंट में कोई नहीं प्रोवाइड करेगा इतने अच्छा एक्सप्लेनेशन के साथ। तो आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना।